Hello friends, welcome back again in E notes. तो हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं compression stroke and four stroke engine, दोनों को कंपेयर करके देखेंगे कैसे दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो टू स्ट्रोक इंजन आपके सामने ये एनिमेटेड एक पिक दिख रहा होगा, ये है टू स्ट्रोक इंजन का और ये है हमारा four stroke engine का, ठीक है। अब पहला हमारा जो इसका डिफरेंस है दोनों में, टू स्ट्रोक में पहला डिफरेंस है it has one power stroke for each revolution of the crank shaft. आप गौर से इसे देखो, इसको देखो, एक power stroke, it has one power stroke for each revolution of crank shaft. अब यहाँ पे टर्म पावर स्ट्रोक मतलब क्या हुआ? पावर स्ट्रोक मतलब जब आपका फ्यूल बर्न हुआ, फ्यूल बर्न हुआ तो वो एनर्जी कहाँ दिया? पिस्टन पे। तो वो पिस्टन अब किस मोड में आ गया? अब वो पावर पिस्टन को दिया, पिस्टन मूव हुआ, वो पावर को कहाँ ट्रांसफ़र किया? क्रैंक शाफ्ट में। अब वो क्रैंक शाफ्ट किसे घुमाएगा? फ्लाई व्हील को। तो वो हुआ हमारा पावर स्ट्रोक। मीन्स एक्सपेंशन जो प्रोसेस होता है हमारा, चार प्रोसेस होता है, सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, एग्जॉस्ट। जो एक्सपेंशन प्रोसेस होता है वो प्रोसेस हमें बोलते हैं उससे दूसरा नाम है उसका पावर स्ट्रोक। तो टू स्ट्रोक इंजन में क्या होता है, जब हमारा साइकिल एक आ, साइकिल कंप्लीट होता है, मीन्स टू स्ट्रोक यहाँ पे हो रहा है, मीन्स पहले स्ट्रोक में हमारा होता है, क्या होता है पहले स्ट्रोक में? पहले स्ट्रोक में हमारा होता है suction and compression, that is one stroke, and second stroke is expansion and exhaust. ऐसे टू स्ट्रोक इंजन में दो स्ट्रोक काम करता है। तो it has one power stroke for each revolution of crank shaft. Means जब आपका पिस्टन, देखो ध्यान से, ये बी, ये अभी बीडीसी पे है, ये टीडीसी पे गया, नाउ ये फिर बीडीसी पे आएगा, अब देखो तब जाकर ये एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट हो रहा है। आप इस फिगर को ध्यान से देखो, पिस्टन का एक पॉइंट, फॉर एग्जांपल ये देखो पिस्टन आया, ये ऊपर गया, और इधर क्रैंक को देखो, ये दोबारा नीचे आया, अब जाकर एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट हुआ, ठीक है। But in four stroke engine it has one power stroke for every two revolution of the crank shaft. जब क्रैंक शाफ्ट आपका दो राउंड रोटेट हो जाता है तब किसी बीच में आपको पावर स्ट्रोक मिलता है, या फिर आप कह सकते हैं आपका पावर स्ट्रोक मिलता है तब आपका क्रैंक शाफ्ट दो रिवोल्यूशन लगा चुका होता है, ठीक है। इसे आप देखें, ये देखो, ये आपको दिख रहा है कि आपका फ्लाई व्हील कितना राउंड मार रहा है, ठीक है। और ये ब्लू से दिखा रहा है आपका प्रेशर क्या है, ये ब्लू आपको यहाँ दिखा प्रेशर, रेड से टेम्परेचर, ठीक है। तो एक्चुअली ये कहानी था इसका, समझ में आ गया। आगे बढ़े, Okay, engine design is simple due to absence of valve mechanism. इसका मतलब क्या हुआ, आप गौर से देखो टू स्ट्रोक इंजन में कहीं वाल्व दिख रहा है आपको? कहीं नहीं है। ये इनलेट पॉट बोलते हैं इसे और ये एग्जॉस्ट पॉट इसे बोलते हैं, पॉट बोलते हैं। और ये हमारा जहाँ से फ्यूल हमारा पास हो रहा है, ट्रांस ट्रांसफ़र क्या बोलते हैं इसे, शायद जी हाँ ट्रांसफ़र पोर्ट बोलते हैं, ठीक है। तो ये हुआ हमारा। तो engine design is simple due to absence of valve mechanism. जब वाल्व मैकेनिज्म ही नहीं है तो इंजन की डिज़ाइन, इंजन बहुत सिंपल बना है। इसका मतलब क्या हुआ, port is an opening through which induction of fuel air mixture to reduce of fuel gases और exhaust gases and transfer of charge taken place. Two stroke engine में इनलेट पोर्ट से हमारा फ्यूल अंदर की ओर आता है और एग्जॉस्ट पोर्ट से हमारा flue gases, flue gases means जो बर्न पार्टिकल जो बच गए हैं वो गैसेस बाहर की ओर जाता है। But in four stroke engine, engine is design is complicated due to valve mechanism. हम कॉम्प्लिकेटेड क्यों बोल रहे हैं? वाल्व मैकेनिज्म यूज़ हो रहा है, इसका मतलब वहाँ पे कैम यूज़ हो रहा है, कैम शाफ्ट यूज़ हो रहा है, वाल्व्स यूज़ हो रहे हैं, स्प्रिंग यूज़ हो रहा है। But in two stroke engine जब हमारा वाल्व है ही नहीं, वाल्व मैकेनिज्म यूज़ ही नहीं हो रहा है, सिर्फ पोर्ट का यूज़ हो रहा है, तो फिर हम क्यों पढ़े भाई? तो नॉर्मली है हमारा ईजी होगा डिज़ाइन उसका। नेक्स्ट है power stroke is obtain in every revolution of crankshaft. अभी जस्ट हमने पीछे पढ़ा, it has one power stroke for each revolution of the crankshaft. Means means हर एक रिवॉल्यूशन पे एक पावर स्ट्रोक मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे वही कह रहा है power stroke is obtain in every revolution of crankshaft, but in four stroke engine power stroke is obtain in every two revolution of crankshaft. Okay, now in two stroke engine more mechanical efficiency due to less friction on a few part. More mechanical efficiency, mechanical efficiency ज़्यादा होती है due to less friction on few part. यहाँ पे कैम शाफ्ट तो है नहीं, वाल्व मैकेनिज्म तो है नहीं, तो क्या एक ये फ्रिक्शन कम हुआ, इससे छोटे छोटे पार्ट से हमारे इंजन में अगर फ्रिक्शंस कम हो रहे हैं, मीन्स मैकेनिकल एफिशिएंसी उसकी बढ़ रही है। But in four stroke engine less mechanical efficiency due to more friction on many parts. यहाँ पे हमारा कैम शाफ्ट भी है, वाल्व भी है, इसके कारण क्या है, मैकेनिकल एफिशिएंसी हमारा कम हो जाता है four stroke में। Now in two stroke engine less output due to mixing of fresh charge with the hot burnt gases. यहाँ पे जो आउटपुट मिलता है, मीन्स यहाँ पे थर्मल एफिशिएंसी की बात हो रही है, टू स्ट्रोक लास्ट जो टॉपिक है, थर्मल एफिशिएंसी की पार्ट हो रही, बात हो रही है, मतलब in compression stroke both fuel and flue gases are escape from the engine. Diagram देखो ध्यान से, गौर से देखना, इस डायग्राम में देखना, थोड़ी देर के लिए फ्यूल आपका अंदर है और आपका एग्जॉस्ट भी जा रहा है बाहर। ये प्रोसेस देखो, ये प्रोसेस, आधा कलर क्या है आपका ऑरेंज है और आधा आपका ब्लू दिख रहा है। ये क्या हो रहा है आपका, जब एग्जॉस्ट गैस बाहर की ओर निकल रहा है तभी उसी टाइम आपका फ्यूल भी ट्रांसपोर्ट पोर्ट के थ्रू आपका कंबसन चेम्बर में जा रहा है। तो क्या हो रहा है, जो फ्लू गैसेस बाहर जा रहा है वो आपके जो चार्ज, फ्रेश चार्ज है उसको भी लेके थोड़ा बाहर चला जा रहा है, तो एफिशिएंसी नॉर्मली कम हो जाएगी। But in four stroke engine more output due to full fresh charge intake and full burnt gases exhaust. क्या होता है हमारे four stroke engine में वाल्व मैकेनिज्म है, तो वाल्व तब तक ओपन नहीं होगा, फ्यूल तब तक अंदर नहीं आएगा जब तक हमारा गैस बाहर ना निकल जाए। बट एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है, थोड़ा बहुत गैस रह जाता है, ये हम सब जानते हैं, ठीक है। Mo-, uh, in two stroke engine more fuel consumption and fresh charge is mixed with exhaust gas. Simple है, फ्यूल कंजप्शन ज़्यादा होगा क्योंकि जब हमारा फ्लू गैसेस बाहर की एग्जॉस्ट वाल्व से बाहर जा रहा है तो कुछ फ्रेश फ्यूल चार्ज को बाहर ले जा रहा है, तो नॉर्मल है फ्यूल कंजप्शन ज़्यादा होगा। Less fuel consumption and complete burning of fuel in four stroke में हो गया। Less thermal efficiency, thermal efficiency already कम हो गई क्योंकि फ्यूल तो भाई आपका कंजप्शन ज़्यादा हो रहा है, फ्यूल तो आपका लेके बाहर, बाहर की ओर चला जा रहा है, मीन्स एफिशिएंसी कम हो गई। More thermal efficiency in four stroke में। More wear and tear of moving part, wear और टीयर होने का चांस मूविंग जो पार्ट्स है उसमें ज़्यादा होता है। क्यों? अब ये रिलेट करता है, ये जो more wear and tear moving part, इसको आप कैसे एक्सप्लेन करो क्यों ज़्यादा होता है, एक्सप्लेन करो। इसको एक्सप्लेन करेंगे हम फर्स्ट पार्ट से। It has one power stroke for each revolution of the crank shaft. हर एक स्ट्रोक में, हर एक साइकिल में एक, एक स्ट्रोक मिल रहा है, हर एक स्ट्रोक में एक साइकिल मिल रहा है, तो इस इंजन की स्पीड तो ज़्यादा हो गई टू स्ट्रोक में, बट four stroke में एक पावर स्ट्रोक पे दो रिवॉल्यूशन हो रहा है, तो स्पीड कम हुई फोर की। So in two stroke engine speed ज़्यादा होने के कारण ये जो क्रैंक शाफ्ट का ये पार्ट है जहाँ क्रैंक कनेक्ट है, हीट वहाँ पे डेवलप होगा, ज़्यादा हीट डेवलप होगा तो वियर और टीयर होने का चांस भी ज़्यादा होगा, ठीक है। और इन four stroke में less wear and tear of moving part, क्योंकि एक स्ट्रोक में टू रिवॉल्यूशन हो रहा है तो कम हो रहा है अकॉर्डिंग टू टू स्ट्रोक, ठीक है। Engine consist of the inlet and exhaust port, ये भी हमने बात किया। Engine consist of inlet and exhaust valve. Engine runs hotter, engine is, uh, engine runs hotter डॉट यहाँ पे नहीं लगा है एक्चुअली, तो यहाँ पे है engine runs hotter dot engine is air cooled. जो टू स्ट्रोक इंजन होता है उसको हम एयर कूल्ड, उसको ठंडा करने के लिए हम एयर का यूज़ करते हैं। एयर, एयर का यूज़ इसलिए करते हैं, यहाँ पे मेन है। वैसे तो यहाँ पे ज़्यादा, क्योंकि इंजन ज़्यादा तेज घूम रहा है, एक पावर स्ट्रोक में एक राउंड हो रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, इंजन की हीट बढ़ रही है, स्पीड बढ़ रहा है तो हीट बढ़ रहा है, तो इंजन ज़्यादा हॉट है। इंजन रन्स कूलर, और जो आपका according to two stroke four stroke का इंजन थोड़ा ठंडा होता है। इंजन इज़ वाटर और कूलेंट कूल्ड। इंजन को कैसे ठंडा करते हैं, वाटर से ठंडा करते हैं या फिर कूलेंट यूज़ करते हैं। अब आप मुझे ये बताओ कि जो कूलेंट यूज़ करते हैं हम आजकल दोनों में, टू स्ट्रोक में भी, टू स्ट्रोक तो वैसे बंद ही हो गया, four stroke यूज़ हो रहा है, एस आई हो चाहे सी आई हो चाहे पेट्रोल हो चाहे डीजल हो, जो कूलेंट हम हर जगह यूज़ कर रहे हैं वाटर हटा के। कूलेंट जो है, मैं ये नहीं पूछ रहा हूँ आपसे कि कूलेंट क्यों यूज़ कर रहे हैं वाटर हटा के, आप मुझे ये बताओ कूलेंट जो हम यूज़ कर रहे हो कौन सा कूलेंट यूज़ करते हैं, गेस करो। तो जो हम कूलेंट यूज़ करते हैं उसका नाम है इथिलीन ग्लाइकोल। इथिलीन ग्लाइकोल जो मैक्सिमम ये यूज़ करते हैं, ठीक है। नाउ सेकंड लास्ट पॉइंट है हमारा टू स्ट्रोक का, engine requires less space, engine is light. Comma यहाँ लगना होना चाहिए, यहाँ कॉमा नहीं है, आप ध्यान देना। Engine requires less space, engine is light. यहाँ पे हमारा वॉल्व और कैम शाफ्ट का यूज़ नहीं है तो ऑलरेडी हमारा इंजन हल्का हो गया। Engine requires more space, engine is heavy. Engine बड़ा होता है हमारा डीजल इंजन का, कंप्रेशन रेशियो ज़्यादा होता है इसलिए। और यहाँ पे इंजन हैवी इसलिए भी हो रहा है क्योंकि हम इसमें क्रैंक शाफ्ट, वाल्व मैकेनिज्म, ये सब एक्स्ट्रा चीज़ ऐड कर रहे हैं, तो नॉर्मल है, बढ़ेगी उसका वेट। लास्ट टॉपिक है in two stroke engine used in mopeds, scooter, motorcycle etcetera. हम कहाँ यूज, मोपेड में यूज़ करते हैं, स्कूटर्स में यूज़ होता था इसका पहले, मोटरसाइकिल्स में भी यूज़ होता है, बट अब कम हो गया है ये, ठीक है। बट four stroke engine कहाँ यूज़ होता है, use in car, buses, trucks etcetera. Okay, तो यही था हमारा discussion, total discussion comparison of two stroke and four stroke engine का। आई थिंक आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो thank you for watching this video, please like and share it.